Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Israel को लेके। प्रेजेंटली हम लोग देखें कि Iran ने Israel के ऊपर अटैक किया, क्योंकि प्रीवियसली बहुत ही हिस्ट्री था। Israel ने Iran के धरती पे हमास का जो चीफ थे उनको मार दिया था। ऑन the other side बहुत दिन से हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई Iran कभी भी अटैक कर सकता है, कभी भी अटैक कर सकता है। ऐसा तो बहुत बार अल्टीमेटम भी मिला कि भाई विद इन 24 आवर्स, 48 आवर्स, 72 आवर्स Iran Israel पे अटैक करेगा, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। Iran अपने तरफ से पूरा एकदम शांत बैठा था। किस लिए बैठा था ये Iran को ही पता है। और प्रेजेंटली Iran जाके अपने तरफ से स्टेप लिया। क्या लिया एग्जैक्टली एक साथ 180 बैलिस्टिक मिसाइल्स को Israel के ऊपर भेजा। On the other side Israel का क्लेम है कि भाई इसमें एक भी Israel में कैजुअलिटी नहीं हुआ, मतलब कोई भी सिटीजन इससे अफेक्टेड नहीं हुआ, किसी का जान भी नहीं गया। तो ये सब देखते हुए Israel ने अपने तरफ से Iran का जो ये स्टेप है इसको कहा कि ये काफ़ी बड़ा गलती है, आगे जाके Iran को इसके लिए रिपे करना पड़ेगा। अब जैसे अगर हम लोगों को पास्ट में पता है कि Israel का जो कोई भी दुश्मन है या फिर अगर कोई भी Israel का सिटीजन को अटैक करता है, at that point of time Israel कभी उन लोगों को छोड़ता नहीं, क्योंकि लास्ट एक डेढ़ साल से हम लोग देख रहे हैं कि Israel जो है वो डिफरेंट लोकेशन में डिफरेंट ग्रुप के साथ, कंट्री के साथ वार में लिप्त है। जैसे कि अगर हम लोग देख लें कि गाजा में जो है हमास के साथ, साउथर्न लेबनान जो है उसमें hezbollah के साथ, यमन में एती के साथ, तो ऐसे बहुत सारा संगठन है जो Israel के दुश्मन है और Israel हर किसी के साथ अच्छी तरह से लड़ रहा है और हर किसी को बीट भी कर रहा है। तो नो डाउट इस बार भी Israel छोड़ने वाला नहीं है। अगर Iran ने ऐसा कुछ स्टेप लिया है तो ऑब्वियसली एक्सपेक्टेड है कि Israel आने वाले कुछ घंटे के अंदर, हो सकता है कि एक या दो दिन के अंदर Israel भी Iran के ऊपर अटैक करे। अभी जो क्वेश्चन अराइज होता है एग्जैक्टली Israel किस तरह से अटैक करेगा, क्योंकि हम सबको पता है कि Israel का हर बार जो अटैक होता है ये अनोखा होता है। जैसे हम लोग hezbollah के साथ देखें, Israel अपने तरफ से एक छोटा सा 30 ग्राम का डिवाइस ऐड कर दिया उन लोगों के पेजर में, उसके बाद इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ। आज के डेट में अगर देखा जाए hezbollah का जितना भी मतलब जो हायरार्की था वो लगभग खत्म है, hezbollah का वो पावर भी नहीं रहा। तो एक्सपेक्टेड है Israel इस बार भी कुछ अनोखा कर सकता है Iran के साथ। ऑन the other side अगर ये नहीं करते तो एग्जैक्टली Israel क्या करेगा? Israel ऑब्वियसली Iran को अटैक करेगा। कैसे अटैक करेगा या फिर क्या चांसेस है, इन सारे पॉइंट को एक एक करके एनालिसिस करते हैं। पहला जो पॉइंट है, हर कोई बोलेगा कि भाई Israel को इतना सोचना क्या है, वो अपने तरफ से न्यूक्लियर अटैक कर सकता है, जो कि एक बहुत ही ईजी प्रोसेस है। मतलब अगर आपके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है तो आप जाइए उसको आप Iran में गिरा दीजिए। At that point of time Iran के साथ Israel का जो वार है उसमें नो डाउट Israel जीत जाएगा। ऑन the other side ये अभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर डायरेक्ट न्यूक्लियर वार हो जाता है तो आगे जाके बहुत सारा कंट्री का इन्वॉल्वमेंट होगा। हो सकता है कि इसमें जाके ये वर्ल्ड वॉर में भी कन्वर्ट हो जाए, या फिर Israel के ऊपर डिफरेंट टाइप ऑफ जो सैंक्शंस है, भले ही उनका दोस्त यूएस है, ऑन the other side दुनिया में बाकी जो कंट्रीज है वो Israel के अगेंस्ट में हो जाएगा। तो ये जो चांसेस है इसको हम लोग छोड़ ही देते हैं। नेक्स्ट जो चांसेस है कि भाई Israel अपने तरफ से न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है Iran का उसमें अटैक करे। अगर ऐसा करता है तब भी जाके ये रिस्क फैक्टर जो है ये बहुत ही बढ़ जाता है, क्योंकि Iran का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसमें अगर Israel अटैक करता है तब भी वो एग्जैक्टली सिमिलर ही हो गया भाई, न्यूक्लियर अटैक के जो इफेक्ट है वो इफेक्ट भी हम लोग को Iran को Iran में देखने को मिल सकता है। तो जिससे जाके आगे जो खतरा उसमें भी था कि सब दुनिया में जितना सारा कंट्रीज है वो Israel के खिलाफ हो जाएगा, या फिर Israel का जो दोस्त है, अभी Israel के जो दोस्त है उन लोगों का जो काउंट है वो लोग भी घट जाएंगे। हो सकता है कि Israel को सपोर्ट जो भी मिल रहा है वो सपोर्ट मिलना कम हो जाए अगर ऐसा कुछ होता है। तो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है Israel हो सकता है कि अपने तरफ से Iran के जो ऑयल रिफाइनरीज है या फिर जो ऑयल फैसिलिटीज़ है उन पे अटैक करे। प्रेजेंटली हम लोग को पता है कि भाई Iran पे ऑलरेडी सैंक्शंस डाला हुआ है, जिसके वजह से Iran जो अपना ऑयल, जो, जो भी ऑयल Iran के पास है वो अपनी तरफ से वो क्रूड Oil इंटरनेशनल मार्केट में सेल नहीं करता। अगर हम लोग इंडिया का ही देखें, इंडिया बहुत सालों से Iran से क्रूड Oil खरीदा नहीं क्योंकि उनके ऊपर सैंक्शंस डाला हुआ है। ऑन the other side बहुत किसी का कहना है कि Iran अपने तरफ से डिफरेंट कंट्रीज़ को मतलब बैकडोर से थोड़ा बहुत ऑयल बेचता है, उससे वो लोग अर्न करते हैं। एग्जैक्टली ये जो इन्फॉर्मेशन है इसमें कुछ अभी तक ये हंड्रेड परसेंट सही है या नहीं किसी को पता नहीं। तो अगर देखा जाए Iran ये प्लान में भी हो सकता है कि भाई जब हम लोग के ऊपर सैंक्शन हट जाएगा at that point of time हम लोग ये जो क्रूड Oil है हम लोग बाहर इंटरनेशनल मार्केट में बेचेंगे, उसके बाद हम लोग पैसा कमाएंगे और इससे हम लोग का कंट्री का जो इकोनॉमी है ऑब्वियसली स्ट्रांग होगा, जिससे आगे जाके हम लोग और भी वेपन खरीदेंगे और जो जो हम लोग के दुश्मन है उन लोग के साथ हम लोग वार में फिर से कनेक्टेड हो जाएंगे। तो ये जो प्रोसेस है इसमें one of the major part है सैंक्शंस। Iran के ऊपर इतना जल्दी सैंक्शंस हटने वाला नहीं है। On the other side Iran अगर बैकडोर से किसी को जो क्रूड Oil है वो बेच रहा है तो उसमें अगर Iran का इकोनॉमी को थोड़ा बहुत हेल्प हो रहा है at that point of time, कभी भी Israel नहीं चाहेगा कि ऐसा कुछ हो। Israel चाहेगा कि भाई ये जो फैसिलिटीज़ है, ये जो ऑयल फैसिलिटीज़ है क्रूड Oil का, इसको पूरा वो लोग तबाह कर देगा। अगर तबाह कर देता है तो इन फ्यूचर Iran फिर से उठ के खड़ा नहीं हो पाएगा, क्योंकि Iran हम लोग को पता है कि जो मतलब जो ऑयल है ये one of the major part है उन लोगों का इकोनॉमी का। तो ये सब सुन के आप कह ही सकते हैं कि भैया ये तो आप जो बोले कि भाई Israel जब चाहेगा तब जाके Iran में मार के आएगा, ऐसा क्या हो सकता है? क्या Iran के पास भी अपने जो मतलब मिलिट्री है या फिर उन लोगों का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो सब भी है? अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए तो हम लोग को पता है कि Iran के पास प्रेजेंटली जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो Israel का जो एफ थर्टी फाइव फाइटर जेट है उसको डिटेक्ट कर नहीं पाता, जिसके वजह से अगर हम लोग पास्ट में भी देखें Israel का ये जो एफ थर्टी फाइव है ये Iran में घुस के जो एस थ्री हंड्रेड डिफेंस सिस्टम है उसको डिस्ट्रॉय किया था। ये एस थ्री हंड्रेड डिफेंस सिस्टम जो है वो Iran ने रशिया से लिया था और at that point of time इसको भी Israel ने अपने तरफ से डिस्ट्रॉय कर दिया। जैसे हम लोग को पता है कि Netanyahu अपने तरफ से बोल दिया है कि भाई हम लोग का जो मिसाइल है Iran पूरा टारगेट पे है, Iran में कहीं भी अगर हम लोग चाहे हम लोग मिसाइल बरसा सकते हैं। और ये जो बात है ये सही है। आज के डेट में अगर देखा जाए Israel काफ़ी एडवांस है। On the other side Israel के पास यूएस का बैकअप है। Israel जब चाहे Iran में जाके तबाही मचा सकता है। ऑन द अदर साइड उन लोगों का जो डिफेंस सिस्टम है वो एफ थर्टी फाइव को ही वो लोग डिटेक्ट नहीं कर सकता है। और प्रेजेंटली Israel का जो डेवलपमेंट है, एग्जैक्टली Israel अपने पास अभी क्या क्या फाइटर जेट रखा है या फिर क्या क्या टेक्नोलॉजी रखा है वो कम्प्लीटली Israel को ही पता है। तो नो डाउट इसमें Iran कुछ नहीं कर पाएगा। आगे जाके Iran को ऊपर अगर अटैक होता है तो Iran को बस वो अटैक झेलना ही पड़ेगा। हो सकता है कि Iran अपने तरफ से कुछ कोशिश करे, मगर सिर्फ Iran अगर रहेगा वो Israel के साथ आगे लड़ नहीं पाएगा। ऑन द अदर साइड एक और फैक्टर है इस वार में, जिसमें है अगर Iran के साथ चाइना और रशिया एक साथ आ जाता है और वो लोग भी ये वार में इन्वॉल्व हो जाता है, जिसका चांसेस बहुत कम है, क्योंकि चाइना और रशिया अगर इन्वॉल्व होता है तो ऑन द अदर साइड जो वेस्टर्न कंट्रीज है, मेनली जो यूएस है, वो तो डायरेक्टली इन्वॉल्व हो ही जाएगा वार में और ये वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऑब्वियसली चाइना नहीं चाहेगा जब तक चाइना के ऊपर डायरेक्ट कुछ किया जा रहा है at that point of time China Iran के बिहाफ में Israel के साथ लड़े, क्योंकि ये डायरेक्ट Israel वर्सेस चाइना या फिर Israel वर्सेस रशिया और चाइना हो जाएगा तो आगे जाकर और मेजर प्रॉब्लम होगा। प्रेजेंटली हम लोग देखें कि रशिया में ऑलरेडी प्रॉब्लम चल रहा है। रशिया का जो जगह है वो ऑलरेडी ज़ेलेंस्की ने कब्जा करके रख दिया है, जिसको लेकर रशिया थोड़ा सा परेशान है। On the other side Russia कभी भी नहीं चाहेगा कि भाई दो वार फ्रंट में एक साथ वो कनेक्टेड हो जाए, भले ही वो Iran को सपोर्ट करता है। हो सकता है कि रशिया अपनी तरफ से जो सपोर्ट है Iran को वो प्रोवाइड करे, कुछ और जो जंग के लिए ज़रूरत है एग्जैक्टली कुछ भी मिलिट्री इक्विपमेंट्स हो चाहे डिफेंस इक्विपमेंट्स हो वो प्रोवाइड करे, मगर रशिया और चाइना अभी डायरेक्टली Israel के साथ नहीं लड़ने वाले हैं। तो आगे जाके एग्जैक्टली क्या होगा ये हम लोग को आगे ही पता चलेगा। बट आने वाले जो 72 आवर्स है इनमें ऑब्वियसली Israel जो है वो अपने तरफ से जवाब देगा। अगर हम लोग देखें जो तैयारी है Israel ऑलरेडी बहुत पहले ही स्टार्ट कर दिया है। यूएस की तरफ से ऑलरेडी अनाउंसमेंट किया गया है कि उन लोगों का जो गाइडेड मिसाइल सबमरीन है वो Israel के हेल्प के लिए वो लोग अपने तरफ से भेज दिया है। आगे ये सबमरीन हेल्प करेगा Iran के अटैक में या फिर सिर्फ ये डिफेंस के लिए यूज़ होगा, ये हम लोग को आगे ही पता चल जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर प्रेजेंटली हम लोग देखें Israel काफ़ी कॉन्फिडेंट है, क्योंकि अगर हम लोग देखें गाज़ा में हमास या फिर साउथ लेबनान में hezbollah या फिर जो एती था यमन में, उन लोगों के साथ भी Israel जीत चुका है। और अभी जो टारगेट है वो Iran है, और हो सकता है कि इसके बाद Israel अपने तरफ से वेस्ट बैंक को भी टारगेट करे। तो ये जो टॉपिक है ये इतना जल्दी खत्म होने वाला नहीं है, फ्यूचर में बहुत ही जल्दी इसमें हम लोग को अपडेट देखने को मिलेगा। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आप लोग के लिए अलग सा वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा है। अगर आप वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगे तो आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P O L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। डिफरेंट टाइप ऑफ वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या पसंद है वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।